रोल।
जय हिंद फ्रेंड्स, मेरा नाम अजीत सिंह और ये मेरा यूट्यूब चैनल है Dadda Ki Khari Khari. बहुत सारे मित्रों ने पूछा है कि घुटने की इंजरीज, स्पेशली Ligament Injuries के लिए कहाँ इलाज कराना चाहिए। देखिए, दिल्ली में सफदरजंग हॉस्पिटल में एक जॉइंट के इलाज के लिए एक नया अस्पताल खुला था, उसका नाम है Sports injury center. ये इनफैक्ट कॉमनवेल्थ गेम्स जब हुए थे दिल्ली में ना, तब खोला गया था। तो इसका नाम इसलिए Sports injury center है, पर ये पहले मैं क्लियर कर दूं कि बहुत से लोग इस बात से वो रहते हैं कि कंफ्यूज रहते हैं कि ये शायद सिर्फ खिलाड़ियों के लिए है। नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। ये देश का कोई भी नागरिक इसमें अपना इलाज करा सकता है और ये एक सरकारी अस्पताल है। परंतु इसकी व्यवस्था, इसकी, इसका इलाज और इसका जो अरेंज, पूरा जो मैनेजमेंट है, सब बड़े से बड़े जो आपके ये फोर्टिस और है ना अपोलो और मेदांता जैसे हॉस्पिटल्स भी इसके आगे फेल हैं। ये इतना शानदार हॉस्पिटल है, मतलब अगर आप इस हॉस्पिटल में चले जाएंगे तो आपको ये विश्वास नहीं होगा कि भारत में ऐसे भी सरकारी अस्पताल हैं क्या। एंड it's, और यहाँ पे ट्रीटमेंट टोटली फ्री होता है। मैं इसके बारे में भी डिटेल में बताता हूँ, तो नोट कीजिए, दिल्ली के सफदरजंग हॉस्पिटल में जब आप हॉस्पिटल के अंदर चले जाएंगे तो आप किसी से भी पूछ लीजिए कि SIC यानी Sports injury center जाना है, तो Sports injury center में कोई भी व्यक्ति जाके अपना इलाज करा सकता है। पर वहां पे ओपीडी सिर्फ हफ्ते में दो दिन होती है, हर बुधवार वेडनेसडे और शनिवार सैटरडे। सुबह आठ साढ़े आठ बजे वहां पे आपकी पर्ची बनती है, मुफ्त में बनती है पर्ची, एक भी पैसा आपका नहीं लगेगा। सुबह साढ़े आठ बजे लाइन में लग जाए, और लाइन भी कोई बहुत लंबी नहीं होती है। अगर आप साढ़े आठ बजे के अगर नौ बजे भी लाइन में लगेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह बीस लोगों की लाइन होती है वहाँ पे। एक दिन में वहाँ पंद्रह बीस पच्चीस लोग ही आते हैं। और आप साढ़े आठ बजे डॉक्टर्स आ जाते हैं, नौ बजे पौने नौ बजे वो मरीजों को देखना शुरू कर देते हैं, तो आपका नंबर नौ सवा नौ तक आ जाएगा। वो फिर आपका घुटना या कोई भी जॉइंट, नॉट ओनली घुटना, एनी जॉइंट शरीर में, उसको वो पहले फिजिकली जांच कर लेंगे। अगर आपके पास एक्सरे एम आर आई पहले के हैं तो उनको दिखा दीजिए। वो, वो नहीं है कि सामने नहीं हम तो हमारा हम तो उसी लैब का ही एक्सरे या एम आर आई देखेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। हाँ, अगर आपने कुछ नहीं कराया है तो वहीं अस्पताल के नीचे ही एक एम आर आई और एक्सरे का सेंटर है। वहाँ पे सिर्फ जब हम गए थे तो वहाँ सिर्फ चौबीस सौ रुपये में एम आर आई होती थी, जो कि बाज़ार में पाँच हज़ार में होती है। तो वहाँ पे आप एम आर आई करा लीजिए, एक्सरे करा लीजिए, घंटे दो घंटे में एम आर आई एक्सरे की रिपोर्ट मिल जाती है वहाँ पे। कहने का मतलब बारह एक बजे तक आपकी एम आर आई रिपोर्ट आ जाएगी। आप वो एम आर आई रिपोर्ट डॉक्टर्स को दिखा दीजिए। तो कहने का मतलब अगर आप सुबह आठ बजे वहाँ जाते हैं तो एक बजे तक वो आपका डायग्नोसिस कर देंगे। अगर आप पहले से एमआरआई लेके गए हैं तो एक पंद्रह मिनट में कर देंगे कि साहब आपको ये प्रॉब्लम है। अगर कोई छोटी मोटी प्रॉब्लम है जिसकी Surgery की ज़रूरत नहीं है तो वो आपको एक्सरसाइज बता देंगे, दवाइयाँ जो भी देनी है वो दे देंगे। अगर Surgery चाहिए, जैसे Ligament Injuries में स्पेशली एसीएल वगैरह जब रिपेयर करना होता है तो उसके लिए फिर वो Surgery की डेट देते हैं। आमतौर पे वो डेट दो दिन, चार दिन, दस दिन, पंद्रह दिन की मिल जाती है। मतलब हम तो जब भी आज तक, जैसे बीइंग ए रेसलिंग कोच, हमारे पहलवानों की बहुत सारी इंजरीज हो जाती थी और मैंने अब तक वहाँ पे अपने अखाड़े के चार पांच लड़कों का Surgery कराई है, ACL Repair कराया है। तो हमें हर बार दूसरे तीसरे दिन की या हफ्ते भर की डेट मिल गई, या आप अपनी सुविधा से भी डेट ले सकते हैं। जब आप कहीं बहुत दूर के रहने वाले हैं तो वो आपको बोलेंगे ठीक है यार आज घर जा रहे हो वापस, वापस पंद्रह उड़ीसा से वापस आओगे तो चलो पंद्रह दिन की डेट दे देते हैं। अगर आपको लगे नहीं सर मैं इतनी दूर से आया हूँ, मैं अभी करा के ही जाना चाहता हूँ, तो वो उतना भी अकोमोडेट कर लेते हैं कि वो आपको एक दो तीन दिन की भी डेट दे देते हैं। वहाँ के डॉक्टर्स इंडिया के बेस्ट डॉक्टर्स हैं। अब वहाँ पे इलाज का खर्च क्या आता है पहले ये जान लीजिए। डॉक्टर की कंसल्टेशन फीस कोई नहीं लगती। एक्सरे और एमआरआई जैसे मैंने बताया था कि वहीं अस्पताल के ही बेसमेंट में उन्होंने एक, एक लैब को कॉन्ट्रैक्ट दे रखा है, वो मार्केट के आधे दाम में एक्सरे एमआरआई करता है। उसके बाद जिस दिन आपको एडमिट होना है उस दिन आप जो है करीब सुबह आठ नौ बजे अपना सब लेके वहाँ पहुँच जाएंगे। बारह एक डेढ़ बजे तक दो बजे तक आपकी Surgery हो जाएगी। फिर आपको एक प्राइवेट रूम में शिफ्ट कर दिया जाएगा। उस रूम में मोस्ट ऑफ the times तो जब मैं तो आज तक जब भी गया तो हम अकेले ही थे उस रूम में, एक ही पेशेंट था और साथ में एक अटेंडेंट का, और रूम का कोई भी चार्ज नहीं लगता है। The rooms of the rooms are all free of cost. जो वहाँ पे बेसिक दवाइयाँ लगती हैं जैसे पेन किलर लगा है, कैथेटर लगा, और जो ये छोटी मोटी दवाइयाँ हैं ये सारी की सारी फ्री होती हैं। फिर आखिर खर्च कहाँ होता है? तो देखिए होता क्या है कि ये जब शरीर में जो इम्प्लांट्स लगते हैं, जैसे अगर आपका मान लीजिए घुटने का एसीएल लिगामेंट टूट गया है, ACL Repair होना है, तो एसीएल जो इम्प्लांट होता है वो मार्केट से खरीद के आता है। तो अब उसमें एक बात जान लीजिए, मान लीजिए आपका ACL Repair है तो तीन क्वालिटीज के इम्प्लांट्स होते हैं।
एक इम्प्लांट साढ़े सात हज़ार का है, एक इम्प्लांट पच्चीस हज़ार का है और एक इम्प्लांट पचपन हज़ार का है। तीनों ACL के इम्प्लांट्स हैं। इनमें अंतर क्या है, ये मैं डॉक्टर्स की बात बता रहा हूं, अपने मन मन मनगढ़ंत, और मैंने छः सात अपने स्टूडेंट्स का ट्रीटमेंट कराया है, इसलिए मैं अपना स्वयं का फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस आपको बता रहा हूं। जैसे काके दे ढाबे दी दाल चालीस रुपये प्लेट, हाँ जी, ताज रेस्टोरेंट की दाल दो सौ रुपये प्लेट दाल फ्राई उनकी, और रेडिसन होटल या दाल बुखारा अट्ठारह सौ रुपये प्लेट। दाल है तो तीनों दाल ही ना, काके दे ढाबे दी दाल खराब नहीं होती। काके के ढाबे पे जो दाल मिलती है ना चालीस पचास रुपए प्लेट, वो ऐसी नहीं, वो बहुत बेकार होती है, पर वो काके का ढाबे की है, नाम, ब्रांडिंग। उसी तरह जो दो सौ ढाई सौ रुपये में बहुत अच्छे रेस्टोरेंट में जो दाल मखनी मिलती है वो भी दाल है, और रेड और रेडिसन में या जो दाल बुखारा दिल्ली वाली है अट्ठारह सौ रुपये प्लेट, वो भी दाल है। तो साहब हम लोगों ने कौन सा लगवाया, अब आप ये पूछेंगे तो साहब हमारे क्या थे कि हमारे पहलवान थे जिनका आगे कुश्ती का पूरा का पूरा करियर पड़ा था और सिर्फ घुटने की चोट के कारण करियर बर्बाद होने की नौबत आई थी बच्चों की। तो वहाँ पे बच्चा जो है आम तौर पे अगर बच्चा संपन्न घर का है तो वो दस बीस हज़ार तीस हज़ार रुपये बचाने के चक्कर में नहीं पड़ता, वो कहता है सर जो सबसे अच्छा वो लगा दो। पर आप यदि एक कॉमन मैन हैं तो डॉक्टर भी कहते हैं कि भाई कोई फ़र्क नहीं है सात हज़ार वाले में और पचपन हज़ार वाले में, सिर्फ मन के वहम है। इसलिए आप भैया मैं आपको ये सलाह दूंगा कि आप जो सबसे सस्ता वाला इम्प्लांट है वो लगाइए, सिर्फ ब्रांड नेम का फ़र्क है और कोई फ़र्क नहीं है। तो ये इम्प्लांट का खर्चा आपको वहाँ देना पड़ेगा। इसके अलावा आप वहाँ रहेंगे, जो पेशेंट है, और पेशेंट के लिए बगल में एक बेड लगा होगा जिस पे उसका अटेंडेंट रहेगा, इसका कोई भी चार्ज नहीं है। और रूम्स आप मतलब जो उस हॉस्पिटल के रूम्स हैं, अगर वो रूम्स आप देख लेंगे तो आपको एक बार तो गलतफहमी होगी कि भैया ये हॉस्पिटल का रूम है या किसी हम 5 स्टार होटल में आ गए। आप अस्पताल के अंदर जब घुसेंगे ना तो आपको सबसे पहला फील आएगा कि अरे यार ये हॉस्पिटल है कि कोई होटल है, सरकारी है जबकि, इतनी साफ सफाई। और मैं तो चार पाँच छः बार वहाँ चुकी रहा हूँ एक एक दो दो दिनों के लिए, तो साहब वो हर एक घंटे बाद वो सफाई, हर एक घंटे बाद सफाई। तो मैं तो बल्कि तंग आ गया। अब मैंने कहा भाई कहाँ गंदा है यार, क्यों यार तुमने सारी रात साले सोने नहीं दिया, दुखी कर दिया। बोले बाबू जी क्या करें हमें तो सब इतना नीट एंड clean. और केयर की बात बता रहा हूँ, सरकारी अस्पताल है ना, मेरे बड़े बेटे का साहब ACL Repair हुआ, ACL Repair हुआ, वो डेढ़ दो बजे वार्ड में आ गया। तो होता है क्या है कि Surgery के बाद यूरिन पास होना बहुत ज़रूरी होता है। तो साहब मेरे बेटे को यूरिन पास नहीं हुआ, तो यूरिन पास नहीं हुआ तो करीब 40-45 मिनट तक हम कोशिश करते रहे, फिर भी यूरिन पास नहीं हुआ। तो उन्होंने एक गर्म पानी की बॉटल पेट पे लगाने के लिए दे दी कि भैया इससे यूरिन पास हो जाए। फिर तब भी यूरिन पास नहीं हुआ और उसको थोड़ा सा पेन होने लग गया ब्लैडर में इधर उधर। तो मैं जो सबसे बड़ी नर्स होती है, मेट्रन बोलते हैं शायद उसको, वो उसका जो ऑफिस, उसका जो टेबल था, आई मीन जो चैम्बर था उसका, वो वो कॉरिडोर में सबसे लास्ट में था। मैं उसको गया, मैंने उन बड़ी नर्स को बोला कि वो रूम नंबर इतना, पेशेंट नंबर इतना, को यूरिन पास नहीं हुआ और उसको पेन हो रहा है। जब मैं वो बोल के मैं अपने वापस बेड पे आया हूँ तो मैंने देखा कि जो जूनियर नर्स थी वो मेरे पीछे पीछे ही बेड के बगल में आके खड़ी होगी। थर्टी सेकेंड्स बाद जो सबसे सीनियर नर्स थी, she was standing near the bed, and within two to three minutes the junior doctor जिसने Surgery की थी, he was standing near the bed. और within five minutes the senior doctor, he was, पाँच मिनट के अंदर साहब ये चार लोग उस पेशेंट के बेड पे खड़े थे। तो डॉक्टर ने बोला कि ठीक है, कोशिश करी, नहीं हुआ यूरिन पास, कोई बात नहीं, चलो कैथेटर लगा दो। तो साहब उन्होंने उसको वो कैथेटर लगा दिया, तो वो यूरिन पास हो गया। इसके अलावा हम जैसे आज Surgery हुई, नेक्स्ट डे वो फिजियोथेरेपिस्ट और डॉक्टर्स आते हैं और नेक्स्ट डे ही घुटने को मोड़ना शुरू कर देते हैं। जैसे कल एसीएल चेंज हुआ, आज ही घुटना मोड़ना शुरू कर देते हैं। तो दो तीन चार बार घुटना मुड़वाते हैं और अगले दिन Surgery के तीसरे दिन जो है वो आम तौर पे तीसरे या चौथे दिन आम तौर पे पेशेंट का डिस्चार्ज कर देते हैं और वो क्रचेस दे देते हैं, एक्सरसाइजेस बताते हैं कि आपने घर जाके ये एक्सरसाइज करनी है और इतना घुटना मुड़ना चाहिए, मतलब एक एंगल पे घुटना मोड़ के ही डिस्चार्ज करते हैं कि नहीं नहीं इतना मोड़ो तभी जाने देंगे, और पूरी एक्सरसाइजेस तीन दिन कराते हैं। उसके बाद पेशेंट को स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शन देते हैं कि आपने ये एक्सरसाइजेस रोज करनी है और पंद्रह दिन बाद फिर दिखाना है, अगर एक्सरसाइज नहीं करोगे तो घुटना नहीं मुड़ेगा, फिर हमें ब्लेम मत करना। तो वो तीसरे चौथे दिन आपकी सुविधा अनुसार आपको डिस्चार्ज कर देते हैं। अस्पतालों में होता क्या है कि जब डिस्चार्ज होने लगता है ना, तो जो जितने नर्सेज और ये वो ना वहाँ बख्शीश लेने के लिए खड़े हो जाते हैं। उस अस्पताल में किसी की हिम्मत नहीं है कि पेशेंट से एक रुपए की भी कोई बख्शीश मांग ले या ले ले। तो जब फर्स्ट टाइम मैं गया था तो इतना ही डिसिप्लिन था, तीन साल बाद मैं दोबारा गया तब भी इतना ही डिसिप्लिन था। फिर एक बार पाँच छः साल बाद मैं एक और पेशेंट को लेके वहाँ गया, तो जब डिस्चार्ज होने वाली नौबत जो समय आया तो दो लोग वहाँ, उन्होंने आके ना मेरे आगे से दांत से ऐसे किए। मैंने बोला हाँ जी। बोला सर कुछ। मैंने कहा ये तुम लोगों ने बख्शीश कब से मांगना शुरू कर दिया? मैंने कहा should I report to the doctor? Sir ऐसा लगा कि मतलब वो रो देंगे, नहीं sir please sir please sir please sir sorry sir sorry sir sorry sir. इसके बावजूद I reported this matter to the senior doctor. मैंने कहा सर मैं आपको अस्पताल में छः साल से आ रहा हूँ, पर मैं I am proud to say that Hindustan का सबसे बेहतरीन अस्पताल है ये, पर वो देखिए आपके कुछ कर्मचारियों ने ना बख्शीश की उम्मीद लगानी शुरू कर दी। अच्छा, मतलब डॉक्टर आग बबूले हो गए सब, अच्छा ये हिम्मत हमारे अस्पताल में। तो मैंने एक वहाँ पे एक सीनियर डॉक्टर से पूछा कि मैंने कहा यार ये सरकारी अस्पताल है पर यहाँ इतनी शानदार व्यवस्था। उन्होंने कहा जी सिर्फ बिल्डिंग सरकारी है, व्यवस्था सरकारी है, डॉक्टर सरकारी हैं और दो चार मेन मेन नर्सेस सरकारी है, बाकी सारा ठेके पे है, कॉन्ट्रैक्ट है। ये सब जितने सफाई कर्मचारी और जितना भी हेल्पिंग स्टाफ है, they are all on contract. इनको मालूम है काम नहीं करेंगे तो अगले दिन नौकरी से निकाल देंगे डॉक्टर साहब। ये फैसिलिटी शुरू की थी डॉक्टर दीपक चौधरी ने, वो छः सात आठ साल वहाँ रहे। उसके बाद now now he has shifted to some other big hospital in Delhi. पर अभी भी जो वहाँ की टीम है डॉक्टर्स की, they are the best doctors. और सब आपका वहाँ पे अगर आप ACL ligament अपना रिपेयर कराते हैं तो जो इम्प्लांट आपने सात हज़ार वाला लिया या पच्चीस हज़ार वाला लिया या पचपन हज़ार वाला लिया, तो सात हज़ार सात हज़ार वाला अगर लिया है तो सात हज़ार रुपये वो और दो ढाई हज़ार रुपये जो जो दवाइयाँ surgery के बाद आप मार्केट से खरीद के लाते हैं। कहने का मतलब दस हज़ार रुपये में आपका ACL Repair हो जाता है। उस अच्छा यही सेम ACL Repair आप डॉक्टर जोशी से कराइए मुंबई में, डेढ़ लाख पौने दो लाख रुपए का खर्चा है। किसी भी प्राइवेट डॉक्टर हॉस्पिटल में करा के देख लीजिए, डेढ़ लाख पौने दो लाख रुपए का खर्चा है। वही ACL Repair आप Sports injury center सफदरजंग में दस बारह पंद्रह हज़ार अगर आपने महंगा इम्प्लांट लगाना है तो बीस पच्चीस पचास हज़ार में हो जाता है। इसके अलावा वहाँ पे जितने भी hip hip Replacement, जॉइंट अपना knee Replacement, Shoulder के साथ Shoulder का पूरा इलाज और बाकी जितने भी मेजर joints हैं सब का ट्रीटमेंट वहाँ होता है। ये हिंदुस्तान का सबसे अच्छा joints का ट्रीटमेंट सेंटर है। फिर से नाम नोट कर लीजिए, sports injury centre, Safdarjung hospital, New Delhi. OPD सिर्फ हफ्ते में दो दिन होती है, बुधवार और शनिवार। बुधवार को वो ओपीडी दे, देखते हैं और डेट दे देते हैं हॉस्पिटल की। कोई भी जानकारी अगर और चाहिए तो इनबॉक्स सॉरी कमेंट बॉक्स में नीचे मुझसे पूछिए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लोगों को बताइए कि वो सरकारी खर्च पे बहुत बेहद शानदार इलाज दिल्ली में करा सकते हैं। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। और भी आपकी जो भी ऐसी क्वेरीज हैं मुझे कमेंट बॉक्स में देते रहिए, जिससे मैं आपको ऐसे बड़े बड़े नई नई वीडियोस बना के जो भी थोड़ी बहुत मुझे जानकारी है मैं आपके साथ शेयर करता रहूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.